बच्चों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम क्लास सिक्स सेवन एट की गतिविधि पत्रक फोर करेंगे बच्चों। डेट है आपकी इस गतिविधि पत्रक की बीस जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू। ठीक है, वर्कशीट को स्टार्ट करने से पहले आप सब बच्चे प्लीज़ मेरे चैनल Rishabh Computer Classes को जरूर सब्सक्राइब कर दे बच्चों। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की जो आपकी वर्कशीट है बच्चों, इसको आप Hindi की कॉपी में करेंगे और इसमें आज हम पढ़ेंगे, कहानी पढ़ेंगे प्यासा कौवा भाग टू। तो भाग वन आप पहले पढ़ चुके हैं, जिसमें क्या होता है, एक प्यासा कौवा होता है, उसको बहुत ज़्यादा गर्मी के मौसम में बहुत ज़्यादा प्यास लगी होती है, वो इधर उधर घूम रहा होता है, उसको कुछ दिखाई नहीं देता, लेकिन लास्ट में उसको क्या दिखाई देता है, घड़ा दिखाई देता है। लेकिन घड़े में क्या था, पानी बहुत ही नीचे था। ठीक है, तो उसको फिर क्या है, एक घड़े के आसपास क्या है, कंकड़ दिखाई देते हैं। अब हम आज इस एक्टिविटी शीट में उससे आगे पढ़ेंगे। तो जो उसने आसपास कंकड़ देखे थे, उससे उसको देख के उसे क्या हुआ, एक उसे एक तरकीब सूझी। ठीक है, तो उसने क्या किया, उसने कंकड़ उठाकर घड़े में डाला। उसने क्या किया, जो कंकड़ पड़ा था उसने अपनी चोंच से उठाया और उस घड़े में डाल दिया। इसी तरह उसने कुछ और कंकड़ घड़े में डाले, इसलिए इसी प्रकार उसने क्या किया, और जो कंकड़ थे एक उठा के वो क्या करने लगा, घड़े में डाल दिए उसने। फिर उसके बाद क्या हुआ, घड़े में का पानी ऊपर आ गया, क्योंकि कंकड़ नीचे चले गया तो पानी ऊपर आ गया। कौवे ने पानी पी लिया और वह उड़ गया बच्चों। ठीक है, तो इसने इस प्रकार क्या था, प्यासे कौवे ने दिमाग लगाया, अपनी मेहनत की तो उसको पानी मिल गया। तो कहानी के आधार पर बताइए, तो कहानी के आधार पर आपको बताना क्वेश्चन आंसर, आप कौवे की किस बात से सबसे अधिक प्रभावित हुए और क्यों? तो कौन सी अधिक बात सबसे प्रभावित हुए आप, लिखेंगे आप इसका आंसर। तो लिखेंगे, कौवा ने घड़े में कम पानी देखकर हार नहीं मानी, बल्कि उसने अपना दिमाग लगाया और पानी पी लिया। ठीक है, तो उसने क्या, वो उदास नहीं हुआ, उसने हार नहीं मानी, बल्कि उसने अपने दिमाग का इस्तेमाल किया, उसमें कंकड़ डाले और इससे वजह से क्या पानी ऊपर आया और उसने पानी पी लिया। बच्चे, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है आपका। सेकंड क्वेश्चन है बच्चों आपकी इस वर्कशीट का, एक्टिविटी शीट का। सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा गया, क्या कौवा पानी पी पाए? तो कौवे ने पानी पी लिया था बच्चों। तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर आप लिखेंगे यहाँ से, हाँ कौवे ने पानी पी लिया। ठीक है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है। थर्ड क्वेश्चन है बच्चों आपका, क्या कौवा कोई और तरकीब लगा सकता था? दो या तीन वाक्यों में लिखिए। तो कौन सी और तरकीब है आपके दिमाग में कि वो लगा सकता था? तो लिखेंगे आप इसका आंसर। तो थर्ड क्वेश्चन के आंसर में आप लिखिए, कौवा मटके को गिरा कर भी पानी पी सकता था। मान लो कि मटका क्या है वो थोड़ा सा अगर टेढ़ा कर देता कुछ ना कुछ करके, अगर पानी नीचे गिर जाता तो भी नीचे गिरा हुआ पानी वो आराम से पी सकता था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर थर्ड के आंसर में आप लिख देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस कहानी को अपने शब्दों में बताएं। तो जितनी आपने कहानी पढ़ी है उसको आपको अपने शब्दों में लिखना है। तो लिखेंगे बच्चों आप इसमें। तो इसमें आप लिखेंगे स्टार्टिंग से, एक समय की बात है, एक कौवा था जिसे बहुत ज़ोरों से प्यास लगी थी, इसलिए वो पानी की तलाश में इधर उधर भटक रहा था, लेकिन उसे कहीं भी पानी नहीं मिला। प्यास के मारे कौवा की हालत इतनी खराब होने लगी कि वो ठीक से उड़ भी नहीं पा रहा था। फिर भी उसे जैसे तैसे हिम्मत जुटाकर वो पानी ढूंढ रहा था। मतलब उसको बहुत ज़्यादा प्यास लगी थी, उसके अंदर हिम्मत नहीं थी, फिर भी वो हिम्मत जुटाकर पानी ढूंढ रहा था। आगे लिखेंगे आप उसे, उसे उम्मीद थी कि कहीं ना कहीं तो पा, उसे पानी मिल ही जाएगा। इसी दौरान उड़ते हुए उसे दूर खेत में एक पानी का मटका यानी कि घड़ा दिखाई दिया। कौवे ने सोचा कि चलो देखते हैं कि उस मटके में पानी है या नहीं है। ठीक है, इसके बाद आप लिखेंगे कौवे ने कौवे ने घड़े में कम पानी देखकर हार नहीं मानी, बल्कि उसने अपना दिमाग लगाया और ठीक है बच्चों, तो इसके बाद आपने यहाँ तक लिख लिया। कौवे ने सोचा कि चलो देखते हैं कि उस मटके में पानी है या नहीं, तो इतना आप लिख लेंगे। उसके बाद आप लिखेंगे तो वह कौवा पानी की आशा में उस मटके की तरफ गया। मटके के पास जाने पर उसने देखा कि मटके की तली में बहुत थोड़ा सा पानी है, जिसके कारण कौवा मटके की तली तक नहीं पहुंच पा रहा था। तभी कौवे को मटके के पास में ही रखे कुछ छोटे छोटे कंकड़ दिखाई दिए। सेम है आपकी स्टोरी में था कि कंकड़ दिखाई दिए थे। फिर क्या किया था कौवे ने? कौवे ने एक तरकीब लगाई, उन कंकड़ों को एक एक करके मटके में डालने लगा। धीरे धीरे मटके की तली का पानी ऊपर आने लगा। जब कौवे ने सारे कंकड़ मटके के अंदर डाल दिए तो मटके का तली का पानी ऊपर आ गया था। तो पानी ऊपर आ गया था। तो इसके बाद क्या किया, अब कौवा आसानी से मटके का पानी पी सकता था। कौवे ने मटके में से सारा पानी पी लिया और अपनी प्यास बुझाई। इसके बाद वह वहाँ से चला गया। ठीक है बच्चों, तो आपकी पूरी स्टोरी लिखनी है, कोई शॉर्टकट में नहीं लिखनी है। जितना आप लिखेंगे उतना आपकी लिखाई आपको आएगी और आपको समझ में आएगा कि इस पूरी स्टोरी में क्या था। ठीक है, तो पूरी अच्छे से लिख लेंगे आप। तो वर्कशीट बच्चों आपकी कंप्लीट होती है। वर्कशीट को अपनी कंप्लीट करिए, टीचर से चेक करें। अगर आपको मेरा इस प्रकार पढ़ाया हुआ अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करके जरूर बताएं कि बच्चों आपको वीडियो कैसी लगी। और प्लीज़ आप सब बच्चे मेरे चैनल Rishabh Computer Classes को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, have a nice day.